हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका bitcoin duniya में। तो दोस्तों, अगर आप इंडिया से हैं और luna coin को बाय करके रखे थे और उसका airdrop आप लोग को मिला है, तो आज की वीडियो आप लोग की जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। अभी हम लोग बात कर लेते हैं crypto मार्केट के बारे में। तो दोस्तों, अभी आपको जो है कुछ जो है परसेंट जो है आप लोगों को मार्केट ग्रीन दिख रहा होगा, उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है bitcoin का प्राइस जो है अभी थर्टी थाउजेंड के ऊपर चल रहा है, थर्टी वन थ्री हंड्रेड के करीब चल रहा है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। अभी अगर आप देखेंगे तो bitcoin का जो प्राइस है अभी तक के हिस्ट्री में जो इसका वीकली कैंडल है, आप देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ जो इसका वीकली कैंडल है लगातार जो है रेड में जो है क्लोज हुआ है, जो कि अभी तक की हिस्ट्री में जो है पहली बार देखा गया था, ठीक है। उसके बाद जो 30 मई को जो इसका जो है वीकली कैंडल स्टार्ट हुआ था और जो है 6 जून को क्लोज हुआ है, वो जो ग्रीन में हुआ, और 6 मई को जो इसका नया वीकली कैंडल ओपन हुआ ये जो है ग्रीन जोन में ओपन हुआ है। अगर bitcoin पर जो थर्टी थाउजेंड के ऊपर रहता है तो कहीं ना कहीं ये जो है पॉजिटिव साइन है, ठीक है। बाकी आप सभी से मैं कहना चाहूँगा crypto मार्केट में जो हम सोचते हैं उसका जो है अपोजिट होता है, ठीक है। वेल्स यहाँ पर जो है अपोजिट काम करते हैं। अभी आप लोग देख रहे होंगे जब bitcoin प्राइस जो है थर्टी थाउजेंड के नीचे था अट्ठाईस उनतीस डॉलर के करीब, तो लोगों का ये प्रेडिक्शन था कि ये जो है बीस हज़ार डॉलर आ जाएगा, पंद्रह हज़ार डॉलर आ जाएगा, ठीक है। अभी जब ये थर्टी थर्टी वन के करीब जा रहा है, यहाँ से जो इसका नेक्स्ट रेजिस्टेंस है जो कि मेजर जो रेजिस्टेंस है thirty six thirty five thousand के करीब का, अगर इसको ब्रेक करके ऊपर जाएगा तो आप लोग वही जो प्रेडिक्शन है लोगों का जो उल्टा आप लोग दिखेगा चालीस पचास और जो अपना ऑल टाइम हाई बनाते हुए दिख सकता है bitcoin प्राइस। ऐसा ऐसा न्यूज़ आप लोगों को सुनने को मिलेगा। तो दोस्तों इस वजह से मैं कहूँगा आपसे कि वेल्स जो होते हैं हमारे जो है आ, सोच से जो है अपोजिट काम करते हैं। यहाँ पर जो मार्केट कैप है नॉर्मल है, जो वेल्स बहुत आराम से जो मार्केट को मैनिपुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से बहुत सारे लोग साथ ऐसा होता होगा कि जब हम कॉइन को बाई करने जाते हैं, हम लोग वेट करते हैं तो वहाँ से मार्केट पंप हो जाता है, जब हम उस कॉइन को सेल करते हैं तो वो कॉइन पंप हो जाता है, ठीक है। और वहीं जब हम बाई करते हैं तो मार्केट वहाँ से जो है वो कॉइन जो है नीचे जाता है। तो इससे बचने का एक ही तरीका है, पार्ट वाइज इन्वेस्टमेंट करिए, पार्ट वाइज अपने प्रॉफिट को बुक करिए और अपने होल्डिंग पावर को बना के रखिए अगर आपका जो है कॉइन लॉस में चला गया है तो। वहीं जो bitcoin डोमिनेंस की अगर हम बात करें तो अभी जो है 47% के करीब चल रहा है, ठीक है। और मैंने आप लोगों को बता के रखा हुआ इसका जो 48, 49 और 50 वाला जोन है एक अच्छा रेजिस्टेंस है और इस रेजिस्टेंस को ये जो है पिछले साल ब्रेक नहीं कर पाया था और जब भी इस जोन में आया था यहाँ से जो bitcoin डोमिनेंस नीचे गया था और वहाँ से जो है अपना bitcoin प्राइस जो है पंप होना स्टार्ट हुआ था और जितने आल्ट्स कॉइन है वो भी जो है अच्छे खासे लेवल पे पंप हुआ है। तो यहाँ पे आप नज़र डालिएगा, जब यहाँ से bitcoin डोमिनेंस दिसंबर जनवरी फरवरी महीने में जो है नीचे जाना स्टार्ट हुआ तो bitcoin प्राइस जो है यहाँ पे पंप हुआ था। उसके बाद जो है सेकेंड बार जो है जुलाई अगस्त सितंबर में जो है नीचे गया था, उसके बाद जो है bitcoin प्राइस पंप हुआ था और हमारे जो आल्ट्स कॉइन में एक अच्छा जो है पंप देखने को मिला था। फिर जो है अक्टूबर नवंबर महीने में जो है bitcoin डोमिनेंस नीचे गया था। फिर जो हम लोग ने जो bitcoin को अपना नया ऑल टाइम हाई बनाते हुए दे, देखा था, ठीक है। अब यहाँ पर जो है bitcoin डोमिनेंस फिर से उसी वाले जोन में है। अगर यहाँ से फिर से जो है नीचे जाता है तो हम bitcoin के प्राइस को ऊपर जाते हुए देखेंगे, साथ में जो आल्ट्स कॉइन भी जो हम लोग को ऊपर जाते हुए दिखेगा। वहीं आप लोग को बता दूँ पिछले चौबीस घंटे के अंदर जो है सेवेंटी बिलियन के करीब जो है इन्फ्लो हुआ अपने जो है crypto मार्केट में। आप यहाँ देख सकते हैं कल के डेट में जो है अपना जो मार्केट कैप था 1.226 ट्रिलियन के करीब का, ठीक है। और अभी अगर आप देखेंगे तो लगभग जो 1.23, टू नाइन थ्री ट्रिलियन के करीब जो है मार्केट कैप हो चुका है। तो ये एक अच्छा साइन है जिसके वजह से जो है अपना crypto मार्केट थोड़ा सा आप लोगों को ग्रीन होते हुए दिख रहा है। आप लोगों को बता दूं जो bitcoin माइनर्स हैं, जब पिछले जो है दो तीन महीने से bitcoin प्राइस नीचे जा रहा है तो वहाँ जब bitcoin जो माइनर्स ने अपने जो है bitcoin को यहाँ पे सेल भी किया है, ये भी एक कारण हो सकता है कि bitcoin प्राइस जो है अच्छे खासे लेवल पे नीचे गया था। और ये जो इन्होंने सेलिंग किया है, ये जो पिछले दो साल में जो है सबसे ज़्यादा जो है सेलिंग देखा गया है bitcoin माइनर्स के द्वारा, ठीक है। अपने बाइनेंस के जो सीईओ हैं सी जेड, उन्होंने जो है एक ट्वीट किया है, आज के डेट में जो bitcoin का प्राइस है thirty one four hundred thirty seven dollar के करीब, यही एक साल पहले जो है bitcoin प्राइस जो है थर्टी फाइव थाउजेंड के करीब था। दो साल पहले जो है लगभग जो है छियानवे सौ डॉलर के करीब था। तीन साल पहले जो है लगभग अठहत्तर सौ के करीब, चार साल पहले जो है छिहत्तर सौ के करीब और पाँच साल पहले जो है अट्ठाईस सौ डॉलर के करीब था। तो इसका आप जो है थोड़ा सा आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो लोग पाँच साल के लिए bitcoin को होल्ड करके रखे होंगे वो आज के डेट में भी जो है अच्छे खासे लेवल पे प्रॉफिट में होंगे, या दो साल पहले भी अगर आपने जो है bitcoin को बाय करके रखा हुआ होगा तो आज के डेट में जो है आप कम से कम जो है थ्री एक्स आपका जो है फंड हुआ होगा, ठीक है। तो ये आप जो है समझ लीजिए कि आपके पास अगर होल्डिंग पावर होगा तो इस तरह का जो पंप एंड डंप जो है आते रहेंगे, आप जो हमेशा से प्रॉफिट में रहेंगे, ठीक। आप लोग को मैंने इथेरियम के बारे में बताया था कि इथेरियम की जो है आने वाले अक्टूबर, अगस्त अक्टूबर महीने में जो है अच्छी न्यूज़ आ रही है, जिसकी वजह से जो है इथेरियम को लेकर जो है मैं बुलिश हूँ। आप लोगों को मैंने जो है एक दिन पहले भी जो इथेरियम के बारे में जो है बताया हुआ था कि अभी जो है सेफ और जो है प्रॉफिटेबल कॉइन में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा आप लोगों को इथेरियम दिखेगा, ठीक है। तो उसको क्या हुआ था कि लोगों ने जो है शॉर्ट करके रखा हुआ था, ठीक है। तो जिन लोगों ने शॉर्ट करके रखा हुआ था लगभग जो है 750 मिलियन डॉलर के जिन लोगों ने शॉर्ट ओपन करके रखा था उनको जो है लिक्विडेट हो चुके हैं, जो कि पिछले कुछ महीने में देखा जाए तो सबसे बड़ा जो है ये जो मनी इन लोग का जो है लिक्विडेट हुआ है। कुछ दिन पहले आप लोगों ने न्यूज़ सुना होगा, न्यूयॉर्क ने जो है crypto माइनिंग पे बैन लगाने की बात आई थी सामने, और उसका जो कोई खास जो है इम्पैक्ट जो है अपने crypto मार्केट पे नहीं पड़ा है। जो लोग जो है PancakeSwap को बाई करके रखे थे, होल्ड करके रखे थे, PancakeSwap का जो प्राइस है लगभग चार डॉलर के करीब आ चुका था, उनके लिए जो है एक अच्छी न्यूज़ है। आप देख सकते हैं लगभग जो है आठ परसेंट के करीब जो है इसका प्राइस अप हुआ है। अभी पिछले चौबीस घंटे के अंदर देखा जाए तो लगभग जो एक सौ अड़तालीस परसेंट के करीब इसका वॉल्यूम इंक्रीज हुआ है। तो ऐसा क्यों हुआ है, उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है दोस्तों, बाइनेंस लैब ने जो है PancakeSwap में इन्वेस्टमेंट किया है। यहाँ पर जो ऑफिशियली अनाउंसमेंट आया है, जिसकी वजह से आप लोग जो है PancakeSwap का जो है प्राइस ऊपर जाते हुए दिख रहा है। जो लोग जो है PancakeSwap को होल्ड करके रखे हुए हैं उन लोग से मैं कहूँगा दोस्तों आप लोग इसको लॉस में मत सेल करिएगा। ये जो अनाउंसमेंट हुआ है ये जो है शॉर्ट टर्म के लिए जो है पंप नहीं है, ये जो है आप लोग को आने वाले दिनों में जो है एक अच्छा जो है पंप देखने को मिला। बस मार्केट जो है थोड़ा सा रिकवर होगा तो आप लोग जो है एक अच्छे खासे प्राइस में ये आप लोग जो है सेल करने का मौका मिलेगा, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों लास्ट में अपने जो है इस न्यूज़ पे, India crypto holders face thirty percent tax on Luna two point O airdrop. जो आप लोग जो है luna का जो airdrop मिला है उस पर आपको जो है थर्टी परसेंट Tax देना पड़ेगा, ठीक है। आप लोग को मैं याद दिलाना चाहूँगा दोस्तों, जो रूल आया था उसमें ये क्या गया था कि आपको जो है किसी भी प्रकार से जो है crypto से इनकम होता है उस पर आपको थर्टी परसेंट Tax देना पड़ेगा। जैसे हमारे पास एक हज़ार रुपया है, उसमें से हमने पाँच सौ रुपया जो है bitcoin में इन्वेस्टमेंट कर दिया, पाँच सौ रुपये जो है इथेरियम में इन्वेस्टमेंट कर दिया, उसमें से bitcoin का जो हमने बाई किया था वो जो है लॉस में चला गया, उसको हम सेल किया, लॉस में सेल कर दिए, और इथेरियम में जो हमको प्रॉफिट हो गया तो हमको जो है इथेरियम में जितना प्रॉफिट हुआ उस पर हमको जो है Tax देना पड़ेगा थर्टी परसेंट। बाकी जो bitcoin में जो लॉस हुआ उसका जो कोई सुनवाई नहीं, मतलब कि जो हमारा जो लॉस है उसको जो हम सेट ऑफ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से जो लोग जो है luna coin को बाई करके रखे थे हाई प्राइस पे, ठीक है, उनका जो पैसा लॉस में गया है उसका जो हमारी गवर्नमेंट की तरफ से जो है कोई सुनवाई नहीं है, ठीक है, कि उसका जो है हम लॉस सेट ऑफ कर सकें किसी और cryptocurrency के द्वारा, ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है आप लोगों के पास, ठीक है। लेकिन जो हम लोग को ये जो नया जो टेरा luna coin मिला है airdrop के तौर पे, उस पर हमको जो है थर्टी परसेंट Tax देना पड़ेगा। मतलब दोस्तों ये देखा जाए तो कहीं से भी जो है ये सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो है हम लोग को जो लॉस हुआ है वो जो है हमारा फंड पूरी तरह से जीरो कर दिया है। लेकिन जो है airdrop जो है उस पर हमको थर्टी परसेंट Tax देना पड़ेगा, क्योंकि रूल यही है कि जो है आ, किसी तरह का आप लोग को airdrop मिलता है, आप लोग पास कोई एनएफटी है या कोई आप लोग को गिफ्ट देता है तो उस पर आपको जो है Tax पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये रूल के तहत देखा जाए तो यही जो है जो ये आर्टिकल आया है इसी की वजह से जो है ये बताया गया है कि जिन लोगों को जो है luna coin जो है airdrop के तौर पर मिला है उस पर जो है थर्टी परसेंट Tax देना पड़ेगा। अब इसके ऊपर जो है आपका क्या विचार है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, किसी भी तरह का जो है कोई गलत बात मत लिखिएगा, बस अपने जो है विचार सामने रखिएगा। आपको कितना जो है टू पॉइंट ओ जो airdrop मिला है, कितना कॉइन है वो, कितनी जो है इसकी वैल्यू बनती है, ये भी जो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। बाकी दोस्तों अगली जो है किस टॉपिक वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, और चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर आपको जो है हमारी ये वीडियो में इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है। साथ में दोस्तों हमारा जो Twitter अकाउंट है इसको और हमारा जो Telegram अकाउंट है इसको ज्वाइन कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में इन दोनों का भी लिंक आप लोग को मिल जाएगा। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, जय हिंद।